Regressive Thinking के साथ जो देश आतंकवाद का political tool के रुपे इस्तमाल कर रहे हैं, उन्हें ये समझना होगा कि आतंकवाद उनके लिए भी उतना ही बड़ा खत्रा है. ये सुनिशित किया जाना बहुत जरूरी है कि अफगानिस्थान की धर्ती का इस्तवाल आतंकवाद फैलाने और आतंक की हमलों के लिए न हो, हमें इस बात के लिए भी सतर्क रहना होगा, कि वहाँ की नाजुक स्थिंकियों का कोई देश अपने स्वार्थ के लिए एक टूल की तरह इस्तेमाल करने की कोशिश न करें. इस समय अफगानिस्थान की जन्ता को, वहाँ की महलाओं और बच्चों को, वहाँ की माइनोरिटीज को मदद की जरुरक है. और इसमें हमें अपना दाइत्व निभाना ही होगा. अध्यक्ष महोदाए, हमारे समंदर भी हमारी साजी विरासप है. इसलिए हमें ये ध्यान रखना होगा कि ओशन डिसोर्सिस को हम यूज करें, अब्यूज नहीं. हमारे समंदर अंतर राष्टिय व्यापार की लाइफ लाइन भी है. इन्हें हमें एक्स्पांशन और एक्स्लूजन की दोड़ से बचा कर रखना होगा. रूल बेज वर्ल्ड और्डर को ससक्त करने के लिए अंतर राष्टिय समुदाय को एक सूर में आवाज उठानी ही होगी. सुरक्षा परिशद में भारत की प्रसिडेंसी के दोरान बनी विश्टूर्थ सहमती विश्व को मेरिटाइम सिकुरिटी के विशे में आगे बढ़ने का मार्क दिखाती है. अध्यक्ष महोदाय भारत के महान कुट नितिग्या आचारिय चानक्या ने सदियों पहले कहा था। कालाती क्रमात काल एव फलम पिवती जब सही समय पर सही कार्य नहीं किया जाता तो समय ही उस कार्य की सभलता को समाप्त कर देता है। समयुक्त राज को खुद को प्रासंगिक बनाए रखना है तो उसे अपनी इफेक्टिवनेश को सुधारना होगा। रिलाइबिलिटी को बढ़ाना होगा। यूएन पर आज कई तरह के सवाल खड़े हो रहे हैं। इन सवाल को हमने क्लाइमेट क्राइसिस में देखा है। कोवीड के दोरान देखा है। दुनिया के कई हिस्सों में चल रही प्रोक्सी वार, आतंकबाद और अभी अफगानिस्तान के संकट ने इन सवालों को और गहरा कर दिया है। कोवीड के ओरिजिन के संदर्व में और इज आप डूइंग बिजनेस रैंकिंग को लेकर वैश्विक गवरनेंस से जुड़ी संस्ताओं ने बसकों के परिशम से बनी अपनी विश्व से जता को नुक्षान पहुचाया है। यह आवशक है कि हम विएन को ग्लोबल आडर, ग्लोबल लॉंस और ग्लोबल वैल्यूज के समरक्षन के लिए निरंतर सुद्रड करें। मैं नोबल पुरस्कार विजेता गुरुदेव रबिंद्रनाट तगोर जी के शब्दों के साथ अपनी बात समार्थ कर रहा हूं। शुभो कर्मपोथे, धोरो निर्भोयोगान, शौब दुर्बल सौन्योष होक अभोशान। अर्थात अपने शुभ कर्मपत पर निर्भीक होकर आगे बढ़ो, सभी दुर्बलताएं और संकाएं समाप्त हो। ये संदेश आज के संदर्व में सयुक्त रास के लिए जितना प्रासंगिक है, उतना ही हर जिम्मेदार देश के लिए भी उतना ही प्रासंगिक है। मुझे विश्वास है, हम सब का प्रयास विश्व में सांती और सवहार्द बढ़ाएगा, विश्व को स्वस्त, सुरक्षित और सम्रद्य बनाएगा।